Hey guys, welcome back to my YouTube channel Mona's corner और मैं हूं Mona. फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं ये वाला मेकअप लुक जो कि मैंने क्रिएट किया है without any doing and without using any foundation and concealer. Yes, मैंने ना कोई foundation यूज़ किया है ना ही कोई concealer यूज़ किया है। और ये मेकअप लुक मैंने क्रिएट किया है सिर्फ दस रुपये वाली गार्नियर की क्रीम के पाउच से। और देख लीजिएगा आप लोग कि मैंने मेकअप लुक कैसे क्रिएट किया है। ये स्पेशली मैंने क्रिएट किया है हाउस वाइफ्स के लिए, या कह लीजिए जो न्यूली मैरिड हैं और उनको तो मेकअप करना है डेली, स्टार्टिंग में तो सभी लोग करते हैं। और जो भी लोग मेकअप पसंद करते हैं, जो डेली यूज़ में भी थोड़ा मेकअप करना पसंद करते हैं लेकिन बहुत हैवी भी नहीं चाहते हैं और थोड़ा सा मेकअप भी चाहते हैं, तो ये मेकअप लुक मैंने उन्हीं लोगों के लिए क्रिएट किया है। अगर आपको डेली foundation नहीं लगाने का मन है तो आप without using your foundation you can create this makeup look and आप अच्छे लग सकते हैं, स्मार्ट लग सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी लेडीज़ की आदत होती है नहा धो के अपना अच्छे से तैयार होती हैं और अच्छा भी लगता है। तो न्यूली मैरिड भी इस मेकअप लुक के साथ जा सकती हैं शादी के बाद, और HOUSEWIFE भी जा सकती हैं अगर जो लोग मेकअप करती हैं अपने घर में और foundation ही नहीं यूज़ करना चाहती हैं, तो फिर आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपके बहुत ज़्यादा काम का होने वाला है। और विदाउट foundation, विदाउट concealer भी आप बहुत अच्छे से लग सकते हैं। और मैंने तो आज दस रुपये वाली गार्नियर की क्रीम से मेकअप ये लुक क्रिएट किया है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बस वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आएँ तो प्लीज़ सब्सक्राइब MY CHANNEL. नीचे रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको एक बार क्लिक कर देंगे तो वो ग्रे कलर का हो जाएगा, तो फिर आप लोग ऐसा कर लीजिए। और मैं बहुत अच्छे अच्छे मेकअप वीडियो अपने चैनल पे लाती रहती हूँ। तो गाइस चलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक करके जाइएगा और बस आप शेयर भी कर सकते हैं अगर आपके कोई फ्रेंड है जिसको इस तरह का मेकअप लुक की ज़रूरत है या वीडियो देखना चाहती हैं तो आप शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, सीधे चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, right.
So guys, after wash your face you have to toning your face. यहाँ पे टोनिंग टोनर लगा लीजिएगा या गुलाब जल अप्लाई कर लीजिएगा और अपने स्किन में ऑब्जर्व होने दीजिएगा, जैसा कि मैंने किया था, जैसा मैं अपने और वीडियोस में आपको दिखा चुकी हूँ। नहीं देखे तो वीडियोस प्लीज़ देख लीजिएगा मेरे। यहाँ पर मैं मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ। मॉइस्चराइज़र के लिए मैंने यूज़ किया बायोटिक का morning nectar moisturiser with S P F thirty, because गर्मी और धूप काफ़ी हो गई तो एस पी एफ के साथ ही आपको मॉइस्चराइज़र लगाएं, नहीं तो आपको अलग से मॉइस्चराइज़र लगाना पड़ेगा। And now this is the hero of the video. And ये पाउच है मेरा, इस Garneir light cream का पाउच था ये, उसमें से मैंने क्रीम ली है और मैंने अच्छे से अपने पूरे फेस एंड नेक पे अप्लाई कर ली है। और मॉइस्चराइज़र हम लोग लगा चुके हैं तो हमारे फेस ड्राई नहीं करता है। और इस तरीके से पूरे फेस पे हम लोग लगा लेंगे। आपको थोड़ी कम लग रही हो तो आप दोबारा भी ले सकते हैं। और देख सकते हैं कि इसमें मैंने लिया फेसेस कनाडा का फेस पाउडर, सॉरी।
और फेस पाउडर भी मस्ट है गाइस, जैसा आप सबको पता है काफ़ी गर्मियाँ हैं, पसीना आता है, तो आपको पाउडर से तो सेट करना ही होता है मेकअप। वैसे भी आप हमेशा सेट करते हैं, तो आज तो हमने कोई ऐसा ख़ास foundation भी नहीं लगाया, लेकिन क्रीम और मॉइस्चराइज़र लगाई तो सबको सेट करना बहुत ज़रूरी होता है। तो फेस पाउडर से ज़रूर सेट कर लीजिएगा और गर्मी में ज़रूरी भी होता है। और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ मालियो की ये पेंसिल, आईब्रो पेंसिल है ये। और ये स्टेप उन लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनकी आईब्रो काफ़ी लाइट है। अगर आपकी आईब्रो अच्छी खासी तो ये स्टेप आप लोग स्किप कर सकते हैं डेली यूज़ में, मतलब डेली में अगर आप लोग मेकअप करते हैं तो ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर मैंने स्विस ब्यूटी का पैलेट यूज़ किया है, शेडो पैलेट, और यहाँ पे बहुत light colour brown colour use कर रही हूँ लिड पे, देख सकते हैं, क्योंकि डेली मेकअप दिखा रही हूँ मैं आपको। मेकअप है तो थोड़ा मेकअप तो करेंगे ही ना गाइज। तो ब्राउन लिया है हल्का सा और अपने फिंगर की हेल्प से मैंने हल्का हल्का सा शेड लगाया है यहाँ पर। और देख सकते हैं काफ़ी लाइट मैंने शेडो लगाया है बिकॉज ऑफ डेली मेकअप. और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्लू कलर का आईलाइनर, लिक्विड आईलाइनर है। और देख सकते हैं इस तरीके से मैंने थोड़ा छोटा सा विंग क्रिएट कर लिया है। तो मेकअप कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत मेकअप तो करेंगे ही, और क्योंकि हमें अच्छा लगना है और हम मेकअप कर रहे हैं, और लेकिन मेकअप लगना भी चाहिए। और देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर मैंने हाइलाइटर लिया है, ये भी स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर है, बट बहुत ज़्यादा मुझे वाला हाइलाइटर पसंद नहीं आया है और ये थोड़ा सा स्टिक हो जाता है एक जगह पर, लेकिन हल्का सा हाईलाइटिंग कर लेंगे, थोड़ा सा अच्छा लगेगा मेकअप लुक आपका। फेस पे हाइलाइटर लगा लेंगे तो बहुत हल्का सा लगाइएगा जैसे आप सब जानते हैं। और पाउडर हाइलाइटर ही लगाइएगा गर्मियों में, लिक्विड हाइलाइटर बिल्कुल भी मत लगाइएगा, पसीना आ जाएगा। तो पाउडर हाइलाइटर ही यूज़ करिएगा गर्मियों में। और हल्का फुल्का सा अपना हाइलाइटर लगा लीजिएगा। इसी शेडो पैलेट में से मैंने डार्क ब्राउन कलर ले लिया है और थोड़ी सी कॉन्टोरिंग कर ली है हल्की फुल्की, एज सच कुछ खास नहीं किया, बिल्कुल हल्का सा आप देख सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ इस तरीके से कर सकते हैं आप लोग। और नोज़ वाला स्टेप जैसे जिसकी नोज़ ज़्यादा ब्रॉड है वो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं डेली में, राइट। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने स्पंज की हेल्प से ये शेडो को ब्लेंड कर रही हूँ। और ये अगर आपने थोड़ा देर लगा देंगे, इस आई शेडो काफ़ी पिगमेंटेड है तो इसमें ये स्टिक हो जाएगा और जल्दी से ब्लेंड नहीं होगा। मेरा एक्चुअली बीच में कॉल आ गई थी तो मेरा स्टिक हो गया था ये। तो इस तरीके से आप इसको ब्लेंड कर लेंगे स्पंज की हेल्प से, कॉन्टोरिंग हल्की सी कर लेंगे, राइट। और यहाँ पर अब हम लोग लगाएंगे mascara. Today I will not use any fake lashes lashes क्योंकि हम लोग डेली मेकअप कर रहे हैं तो डेली कौन लैशेज लगाता है। तो यहाँ पे मस्कारा ज़रूर लगा लीजिएगा, लेकिन आपके आई लुक को कंप्लीट करता है मस्कारा। एंड ऊपर वाली लैशेज़ पे भी एंड नीचे लोअर लैशेज़ पे भी मस्कारा अप्लाई कर लीजिएगा। और बस लिपस्टिक लगा लीजिए, दैट्स इट. आपको लिपस्टिक जो भी कलर पसंद है वो लगा सकते हैं, बिकॉज ये पिंक है, रेड है, मरून, ये सब कलर हाउस वाइफ्स कोई भी कलर स्किन टोन में अच्छे लगते हैं।
और देख सकते हैं आप लोग, मैंने इस तरह का dark pink colour shade choose किया है टुडे और ये ऐसा लग रहा है। बस हो गया आपका मेकअप। और थोड़ा सा आप क्या कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो हल्का सा ब्लशर लगा लेंगे तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्लू हेवन का ब्लू कलर का काजल और बस दैट्स इट. आप ब्लैक काजल भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ पे ब्लू कलर का यूज़ कर रही हूँ आज। और बस मेकअप भी हो गया हमारा। और देख सकते हैं कि ये मेरा काजल लगने के बाद this is my final look. और कोई नहीं कह सकता कि हमने कोई foundation या concealer यूज़ नहीं किया है, ऐसा कुछ कमी नहीं लग रही है हमारे मेकअप में। कैसा लगा गाइस बता दीजिएगा ज़रूर। और ये रहा मेरा पूरा makeup look without foundation, without concealer. और ये डेली मेकअप मैंने आप लोग के लिए क्रिएट किया है, हाउसवाइफ या फिर न्यूली मैरिड जो भी घर में मेकअप करना चाहती हैं उन लोगों के लिए क्रिएट किया। मैंने और मेकअप वीडियोस बहुत अच्छे डाले हैं, अगर नहीं देखें, गर्ल्स के लिए भी लेटेस्ट मेरा वीडियो गया है गर्ल्स के लिए मेकअप, तो वो भी जाके देख लीजिएगा, आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब MY CHANNEL. और गाइस थोड़ा बहुत भी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक का बटन क्लिक कर दीजिए और कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा वीडियो, राइट। मैं इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ आप लोग के लिए लाती रहूँगी, तो मेरे चैनल पे बने रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रहिएगा, रखिएगा, सेफ रहिएगा। Okay, till then bye bye, take care, see you soon.